हेलो गाइज, आज हम Ex1.4 Question5 की बात करते हैं। इसमें हमें क्या दे रखा है कि निम्नलिखित में से प्रत्येक समुच्चय युग्म का सर्वनिष्ठ समुच्चय ज्ञात किए, यानी कि इंटरसेक्शन ज्ञात करना है। ये क्या हो गया हमारे पास, इंटरसेक्शन, यानी कि इस सिंबल से हम रिप्रेजेंट करते थे इसको। तो ये हमारे पास इंटरसेक्शन एक्स, इसी का पहला क्वेश्चन एक्स और वाई आपको दे रखा है, तो इनका इंटरसेक्शन ज्ञात करते हैं। तो एक्स इंटरसेक्शन वाई, तो एक्स की वैल्यू लिख दो, यानी एक्स सेट लिख दो, इंटरसेक्शन साइन और वाई सेट के एलिमेंट लिख दो। अब इंटरसेक्शन हम ज्ञात करते हैं तो हमें ये पता है कि जितने भी एलिमेंट दे रखे हैं उनमें जो कॉमन है वो लिखे जाएंगे, बाकी शेष छोड़ दिए जाएंगे। तो इसमें एक्स इंटरसेक्शन वाई इक्वल एक एक्स के और वाई के अगर एलिमेंट देखते हैं तो इनमें कॉमन क्या है, दोनों में देखो एक है तो ये आएगा, तीन है तो ये आएगा, यानी जो कॉमन एलिमेंट है वो लिखे जाएंगे। तो एक और तीन के इंटरसेक्शन में आएंगे, बाकी सारे छोड़ दिए जाएंगे। अब इसी का क्वेश्चन नंबर दो देखिए। ए हमें दे रखा है ए ई आई ओ यू और बी हमें दे रखा है ए बी सी, और इनका इंटरसेक्शन हमें ज्ञात करना है। तो इंटरसेक्शन ज्ञात करने के लिए देखो ए इंटरसेक्शन बी, ए के मान लिख लेते हैं A E I O U, intersection B के मान ए बी और सी। अब इनमें जो कॉमन है वो लिख दो। तो दोनों में देखोगे तो केवल ए कॉमन है, बाकी कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं है। तो A intersection B equal A. Third question क्या है, A equal X is that X एक प्राकृत संख्या और तीन का गुणज है, यानी कि इसको पहले रोस्टर फॉर्म में लिखते हैं। तो हम अगर स्टार्ट करें तो ए इक्वल रोस्टर फॉर्म में तीन का गुणज, एक तरीके से हमें क्या करना है, तीन की टेबल लिखते जानते हैं, तीन का गुणज आता जाएगा। तो हम क्या लिखते हैं, तीन छः नौ बारह डॉट डॉट करके इनफाइनाइट तक। और बी हमें क्या दे रखा है, एक्स that x संख्या छः से कम एक प्राकृत संख्या है, छः से कम आनी चाहिए प्राकृत संख्या। तो एक दो तीन चार पाँच, छः भी नहीं आएगा क्योंकि उन्होंने क्या कहा है, छः से कम होना चाहिए। अब इनका हम इंटरसेक्शन निकालते हैं, तो ए इंटरसेक्शन बी, ए के मान और बी के मान लिखते हैं, तो तीन छः नौ बारह डॉट डॉट इनफाइनाइट तक। इंटरसेक्शन एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब इनमें अगर हम देखते हैं तो कॉमन क्या है हमारे पास? तीन। दोनों में तीन है। छह अगर इसमें होता तो यहाँ से हम कॉमन ले लेते। ये तो स्टॉप यही हो गया, एक तरीके से फाइनाइट सेट हो गया और ये हमारे पास इनफाइनाइट सेट हो गया। इनफाइनाइट सेट तो हमारा बढ़ता जाएगा, फाइनाइट तो स्टॉप पाँच पे ही हो गया। इसलिए हम इसमें से कॉमन क्या आ रहा है हमारे पास? केवल तीन। तो हम कह देंगे ए इंटरसेक्शन बी इक्वल क्या हो गया? थ्री। नंबर चार देखिए इसका। ए हमें दे रखा है एक्स एक्स प्राकृत संख्या है जो एक से तो बड़ी होनी चाहिए और छह से कम या छह के बराबर। तो हम सबसे पहले ए का ही को रोस्टर फॉर्म में लिखते हैं। तो ए इक्वल मेरे पास क्या आ गया? एक से तो बड़ा यानी दो, कहाँ तक? छह के बराबर या छह से छोटा होना चाहिए। तो छह के बराबर या छह से छोटा लूं तो तीन, चार, पांच और छह। और बी हमें क्या दे रखा है? एक प्राकृत संख्या जो छह से बड़ी और दस से क्या होनी चाहिए? छोटी। छह से बड़ी सात, आठ, नौ, दस से छोटी, मतलब दस भी नहीं आएगा ये। अब इनका इंटरसेक्शन ज्ञात करना है तो ए इंटरसेक्शन बी क्या हो जाएगा? अब इनमें कॉमन क्या है? कोई भी चीज कॉमन नहीं है, यानी कि ये सेट क्या हो जाएगा? वैकेंट हो जाएगा। तो इसको वैकेंट सेट में कोई एलिमेंट नहीं लिखेंगे, तो ये एक या तो इस तरीके से लिख सकते हैं या इसको फाइव से भी डिनोट कर सकते हैं। इसी में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या दे रखा है? ए इक्वल दे रखा है एक, दो, तीन और बी कितना दे रखा है? फाइव। और इन्होंने ये कहा है कि इसका इंटरसेक्शन ज्ञात कीजिए, ए इंटरसेक्शन बी। तो ए मेरे पास क्या आ गया? एक, दो, तीन, इंटरसेक्शन बी क्या हो गया? फाइव। अब बी वाले में कोई एलिमेंट नहीं है और ए वाले में हमें दे रखा है, तो हम क्या है दोनों को खाली, तो हम ये क्या हो जाएगा? ए इंटरसेक्शन इक्वल क्या हो जाएगा? फाइव, क्योंकि दोनों का कॉमन एलिमेंट है ही नहीं, तो ये हो जाएगा मेरा वैकेंट सेट। ये वैकेंट फाइव किसके बराबर? बी के, तो ये हो गया मेरे पास बी के इक्वल।